आज हम देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में EWS यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन कैटेगरी के लोगों का reservation सर्टिफिकेट कैसे बनवाया जाता है। EWS कैटेगरी में वो लोग आएंगे जो S C, S T and O B C category में नहीं आते हैं। इनके लिए भारत सरकार ने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में एक सौ तीनवां संशोधन करते हुए दिनांक 12 जनवरी 2019 को अधिकतम 10% का आरक्षण अनुमन्य किया है। नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel learn with lekhpal में स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सब लोग हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। मेरा नाम विकास है और मैं रेवेन्यू डिपार्टमेंट में एज आ लेखपाल पोस्टेड हूँ। तो बिना देरी किए आइए शुरू करते हैं। EWS certificate बनवाने से पहले हमें यह जानना ज़रूरी है कि यह reservation कहाँ कहाँ पर अप्लीकेबल होगा और कहाँ पर नहीं। बट अगर हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि यह कहाँ कहाँ पर अप्लीकेबल होगा तो यह हमारे लिए थोड़ा लेंदी और बोरिंग होगा। सो हम थोड़ा स्मार्ट वर्क करते हैं और यह देखेंगे कि EWS reservation कहाँ कहाँ पर अप्लाई नहीं होगा। ओके, सो थोड़ा गौर फरमाइएगा। ऐसे दो स्थान हैं जहाँ पर ये, ये reservation अप्लीकेबल नहीं होगा। तो नंबर एक पे आता है ऐसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 30 के क्लास 1 में as a minority institute scheduled हो। ठीक है, एक बार फिर से देख लीजिए। ऐसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 30 के क्लास 1 में as a minority institute scheduled हो, माइनॉरिटी मतलब अल्पसंख्यक संस्थान के रूप में सूचीबद्ध हो। अगर आपको यह जानना है कि ऐसे कौन-कौन से इंस्टीट्यूट हैं तो आप आर्टिकल 30 का क्लास 1 पढ़ लीजिए, और हाँ, अगर ना पढ़ने का मन हो तो बता दीजिए, उस पर भी हम एक वीडियो बना देंगे। ठीक है, तो हो गया पहला। अब दूसरे नंबर पे आता है institute of excellence, research institute and ऐसे इंस्टीट्यूट जो भारत सरकार के द्वारा the central institute reservation in admission act 2006 के अंतर्गत नेशनल एंड स्ट्रेटजिक इम्पोर्टेंस का इंस्टीट्यूट घोषित किया गया है, उन पर यह आरक्षण नहीं लागू होगा। इतना सब जानने के बाद हम यह देखेंगे कि EWS certificate के लिए पात्रता क्या होनी चाहिए। EWS आरक्षण का लाभ प्राप्त करने के लिए ऐसे व्यक्ति पात्र होंगे जिनके परिवार की कुल वार्षिक आय समस्त साधनों से रुपए 8 लाख से कम होगी। यहाँ पर दो चीज़ों पर आप ध्यान दीजिएगा। परिवार, परिवार में आएंगे पति पत्नी और उनके नाबालिग बच्चे। और लिखा है यहाँ पर वार्षिक आय समस्त साधनों से रुपए आठ लाख से कम होने चाहिए। समस्त साधनों का मतलब है, मान लीजिए कि आपकी सरकारी नौकरी है और आपके पास खेत भी है, तो आपके खेत की जो इनकम होगी वह सरकारी नौकरी की इनकम में जोड़ दी जाएगी। अगर दोनों मिला के आठ लाख से कम हो रही है तभी आप पात्र होंगे EWS certificate के लिए। और यहाँ पर है आठ लाख से कम, अगर आपकी इनकम आठ लाख रुपए है तो आप पात्र नहीं होंगे। आपकी इनकम आठ लाख रुपए से कम होनी चाहिए, चाहे एक रुपये ही कम हो। परंतु ऐसे व्यक्ति आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग की श्रेणी में नहीं आएंगे। मैं आपको चार क्राइटेरिया बता रहा हूँ, अगर चार के अंदर किसी की में भी आप फॉल होते हैं तो आप उस क्राइटेरिया में नहीं आएंगे, भले ही आपकी इनकम आठ लाख से कम हो। तो नंबर एक पे आता है जिनके परिवार की स्वामित्व अथवा कब्जे में पाँच एकड़ या इससे अधिक कृषि भूमि हो। पाँच एकड़ का मतलब होता है आठ बीघे पक्के, ठीक है। और नंबर दो पे आता है एक हज़ार वर्ग फीट, वर्ग फीट या इससे अधिक क्षेत्र का आवासीय फ्लैट हो, ठीक। और नंबर तीन पर आता है अधिसूचित नगर पालिकाओं में सौ वर्ग गज या अधिक क्षेत्र का आवासीय भूखंड हो। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अधिसूचित नगर पालिकाओं में सौ वर्ग गज, यहाँ पर वर्ग फीट नहीं वर्ग गज है, ठीक है, या अधिक क्षेत्र का आवासीय भूखंड हो, मकान बना हो या ना बना हो, आपके पास प्लाट होना चाहिए, भूखंड हो, ठीक है। और नंबर चार पे आता है अधिसूचित नगर पालिकाओं के क्षेत्र से भिन्न क्षेत्रों में दो सौ वर्ग गज या अधिक का क्षेत्र का आवासीय भूखंड हो। इसका मतलब हो गया कि आपका नगर पालिका में नहीं आता, मान लीजिए नगर पंचायत में आता है, किसी कस्बे में आता है, तो वहाँ पर अगर आपके पास दो सौ वर्ग गज या इससे अधिक का प्लाट है, भूखंड है, तो आप एलिजिबल नहीं होंगे EWS certificate बनवाने के लिए। EWS certificate बनवाने के लिए एलिजिबिलिटी क्या होगी यह तो हमने देख लिया। अब इसके बाद हम देखेंगे कि EWS certificate बनवाने में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो सबसे पहले लगेगा EWS आवेदन पत्र, जो आपको तहसील के पास ही जो कंप्यूटर दुकान होती है वहाँ पर मिल जाएगा। और नंबर दो पर लगेगा आधार कार्ड, और नंबर तीन पर लगेंगे प्रॉपर्टी के पेपर्स, जैसे खेत है खतौनी, और अगर किसी शहर में या फिर कहीं पर मकान है तो उसके कागजात। और नंबर चार पर लगेगा आय प्रमाण पत्र, इनकम सर्टिफिकेट, जो कि आपके क्षेत्र का lekhpal बनाएगा, आप उससे बनवा सकते हैं इसे ऑनलाइन अप्लाई करके। और नंबर पाँच पे लगेगा शपथ पत्र, यानी कि एफिडेविट। एफिडेविट आप दस रुपये के स्टाम्प पेपर पर किसी नोटरी से लिखवा लेंगे या फिर किसी वकील से, रजिस्टर्ड वकील से भी लिखवा सकते हैं। ये आपको तहसील के आसपास ही तमाम वेंडर्स होते हैं, वहाँ पर मिल जाएंगे, वहीं लिख देंगे। और नंबर लास्ट में आता है पासपोर्ट साइज फ़ोटो, आपको दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाने होंगे। इसके बाद आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
अब हम EWS certificate बनाने की प्रक्रिया के बारे में जानेंगे। इसमें देखेंगे कि किस अधिकारी का क्या रोल रोल होता है EWS certificate बनवाने में। तो सबसे पहले आप सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करके इसे आप तहसील में जा करके जो राजस्व लिपिक होता है, जिसे तहसील की भाषा में माल बाबू कहा जाता है, उसके पास अप्लाई करेंगे। उसके बाद जो राजस्व लिपिक होता है वह इसे फॉरवर्ड कर देगा कानून को, यानी कि रेवेन्यू इंस्पेक्टर के पास। उसके बाद रेवेन्यू इंस्पेक्टर इसमें इस समय कुछ नहीं करता, वो सीधे फॉरवर्ड कर देता है lekhpal के पास। उसके बाद lekhpal इसकी इन्वेस्टिगेशन करेगा कि आपने जो शपथ पत्र में लिखा है एफिडेविट में, यानी कि, और जो भी आपकी इनकम आपने दिखाई है वह उतनी है या नहीं है। अगर उस आपके घर की जांच करेगा, जाकर नापेगा कि आपका घर जितनी कंडीशंस दी गई है उनको सेटिस्फाई करता है कि नहीं करता है। अगर करता है सेटिस्फाइड और lekhpal संतुष्ट है तो वह अपनी रिपोर्ट लगा देगा। उसके बाद वह अपनी रिपोर्ट लगाने के बाद रेवेन्यू इंस्पेक्टर यानी कानूनगो को फॉरवर्ड कर देगा फिर से। lekhpal से रिपोर्ट प्राप्त करने के पश्चात कानूनगो उस पर अपनी रिपोर्ट लगाएगा और उसे तहसीलदार के पास फॉरवर्ड कर देगा। उसके बाद तहसीलदार सर्टिफिकेट इशू करके राजस्व लिपिक यानी माल बाबू के पास फिर से भेज देगा वापस। आप जहाँ से अप्लाई किए थे माल बाबू के पास, वहीं पर जाके आप फिर से अपना सर्टिफिकेट ले सकते हैं। बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। काफ़ी मेहनत की है मैंने बनाने में और सारी जानकारी इसमें एकदम ऑथेंटिक है, आप कहीं से भी इसे वेरीफाई कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, हम उसका भी निराकरण करेंगे। Thank you.